Hello friends, so guys welcome to my YouTube channel vsmedicoclasses। So guys आज हम डिस्कस करने वाले हैं motor unit. Okay friends, so आइए हम सबसे पहले देखेंगे definition of the motor unit, उसके बाद में हम इसके टाइप्स देखेंगे एंड द लास्ट में हम देखेंगे recruitment of the motor unit जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, सो आइए स्टार्ट करते हैं। गाइज अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं सो motor unit सिर्फ दो वर्ड्स में डिफाइन हो सकती है simply, means alpha motor neuron plus innervated muscle fibre that are called motor unit. Means वो अल्फा मोटर न्यूरॉन और मसल फाइबर जो उसके थ्रू इनर्वेट हो रहे हैं उसी को हम motor unit कहते हैं। Okay friends, so guys basically आप देखोगे कि जो motor unit होती है उसका ओरिजिन कहाँ से होता है। गाइज ये जो डायग्राम आप देख रहे हो cross section of the spinal cord है और इस स्पाइनल कॉर्ड के डायग्राम में ये वाला जो पार्ट है ये होता है एंटीरियर हॉर्न। ओके, यहाँ से क्या होता है कि सेल बॉडी है किसका, अल्फा मोटर न्यूरॉन का, और यहाँ से वेंट्रल रूट से इसका होता हुआ डायरेक्टली ये मसल्स को इनर्वेट करता है। अब गाइज यहाँ पर देखोगे ये जो आ रहा है ये अल्फा मोटर न्यूरॉन है और जैसे ही ये मसल्स फाइबर के ऊपर जाता है मीन्स ये क्या करता है अपनी ब्रांचेस देने लगता है और मीन्स ईच मसल फाइबर को ये अपनी एक ब्रांच देता है। सो, इसका मतलब क्या हुआ फ्रेंड्स कि यदि मैं बात करूँ सार्कोमियर की तो sarcomere is a basic unit of the muscle contraction, लेकिन वो सार्कोमियर कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर सकता जब तक motor unit उसको सिग्नल ना दे। सो बेसिकली motor unit का वर्क क्या हुआ कि ये मैसेज पास करती है मसल फाइबर को। मीन्स जब हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम कमांड देता है, कमांड देता है, मीन्स यदि मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि आप मान लो एल्बो का फ्लेक्शन करना चाहते हो, सो उसमें बाइसेप्स का कॉन्ट्रैक्शन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वही आपकी प्राइम मूवर है। ओके, सो ये कब हो पाएगा, जब हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम कमांड देगा तो वो कमांड जो कैरी होगी वो कमांड कैरी होती है motor unit के थ्रू और तब आपकी मसल के अंदर एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है और तभी आपकी मसल कॉन्ट्रैक्शन कर पाती है। सो गाइज motor unit का यहाँ पर बहुत बड़ा रोल होता है। मीन्स बेसिकली अगर मैं इसके टाइप की बात करूँ, types of motor unit, so basically ये टू टाइप्स के होते हैं। First is small motor unit and the second one is large motor unit.
Okay friends, so guys यहाँ पर स्मॉल motor unit और लार्ज motor unit का क्या मीनिंग होता है। सिंपली मीन्स जो स्मॉल motor unit होती हैं इनके अंदर जो सेल बॉडी होती है वो स्मॉल होती है और जो एक्सोन का डायामीटर होता है वो भी आपका स्मॉल होता है। और जो मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि इनके जो फाइबर्स होते हैं वो बहुत ही कम, मीन्स जो इनकी जो नर्व, नर्व की जो ब्रांचेस होती है वो बहुत ही कम मसल फाइबर को इनर्वेट करती है। अगर मैं दूसरी तरफ बात करूँ लार्ज मोटर न्यूरॉन की, मीन्स लार्ज motor unit की, तो इसमें क्या होता है कि जो सेल बॉडी होती है वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज होती है और जो एक्सोन का डायामीटर होता है वो भी आपका लार्ज होता है। सो फ्रेंड, इसमें क्या होता है कि जो कंडक्शन वेलोसिटी होती है, कंडक्शन वेलोसिटी मीन्स जो सिग्नल पास करने की जो स्पीड होती है वो लार्ज motor unit में ज़्यादा होती है, क्योंकि इसके अंदर सेल बॉडी भी ज़्यादा है, मीन्स ज़्यादा बड़ी होती है, मीन्स डायमीटर उसका ज़्यादा होता है और वैसे ही एक्सोन का डायमीटर भी ज़्यादा होता है। तो इस वजह से क्या होता है कि इसके अंदर जल्दी से मैसेज ट्रैवल हो जाता है। लेकिन जो स्मॉल motor unit होती है इसके अंदर जल्दी मैसेज ट्रैवल नहीं होता। लेकिन गाइज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब हम फाइन मूवमेंट करते हैं तो वहाँ पर हमारी स्मॉल motor unit इन्वॉल्व होती है। अब गाइज ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो इस तरह से डिज़ाइंड है कि वो एनर्जी कंजर्वेशन लॉ के ऊपर फॉलो करता है। मीन्स जहाँ पर एनर्जी बच सके उतनी ज़्यादा वो बचाने की कोशिश करता है। सो गाइज मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर मैं सिंपली इस तरीके से खड़ा हूँ, सो यहाँ पर एनर्जी की इतनी ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एंटी ग्रेविटी मसल काम कर रही हैं। सो वहाँ पर क्या होगा, ये स्मॉल motor unit को इन्वॉल्व करेगा, मीन्स स्मॉल motor unit आपकी मसल को कंट्रोल करेंगी। लेकिन अगर मैं रनिंग करने लगूँ, वो भी फास्ट रनिंग, सो वहाँ पर लार्ज motor unit इन्वॉल्व हो जाते हैं। और गाइस इसी चीज़ को हम कहते हैं recruitment of the motor unit. Means जब हम बहुत कम एनर्जी वाला वर्क करते हैं, जब हम कोई फाइन मूवमेंट करते हैं, तब स्मॉल motor unit एक्टिव होते हैं। लेकिन जैसे ही हम कोई लार्ज फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन वाला वर्क स्टार्ट करते हैं तभी हमारे लार्ज motor unit इन्वॉल्व हो जाते हैं। गाइज इसका मैं एक और एग्जांपल आपको दूं, मीन्स कोई पर्सन है वो आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज करना स्टार्ट करता है। मीन्स जब उसने आइसोमेट्रिक एक्सरसाइज करना स्टार्ट की तब तो आपके स्मॉल motor unit work कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन बढ़ने लगेगा और तब उस पर्सन को नीड होगी ज़्यादा स्टेबल होने की, तब हमारे लार्ज motor unit इन्वॉल्व हो जाते हैं।
Okay friends, so basically motor unit बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है मसल कॉन्ट्रैक्शन में। और गाइज अगर मैं आपको एक बात बताऊं, मीन्स जो मसल होती है उसका जो कॉन्ट्रैक्शन होता है, उसकी जो टेंशन होती है, वो इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। Means motor unit means number of motor unit, कि कितने ज़्यादा motor unit उस मसल फाइबर को सप्लाई करते हैं और किस फ्रीक्वेंसी से वो फायरिंग करते हैं। अगर ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन करना है तो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी से फायरिंग आ गई motor unit की तरफ से, कम कॉन्ट्रैक्शन करना है तो कम फायरिंग आ गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि the muscle contraction is totally depend on the motor unit. Okay friends, और गाइज इसके साथ साथ यहाँ पर एक बात और मैं जोड़ना चाहूँगा, जैसा कि अभी मैंने बताया कि ये एनर्जी कंजर्वेशन लॉ पर वर्क करती है, लेकिन उसके बावजूद भी ये टास्क डिपेंडेंट होती है। मीन्स जिस तरीके का टास्क होगा उसके हिसाब से ये मोटर यूनिट्स को इन्वॉल्व कराएगी। मीन्स जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है वो इस तरीके से डिज़ाइंड है कि जो टास्क हुआ, सपोज टास्क है हमारा लार्ज फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन का, तो वहाँ पर लार्ज motor unit इन्वॉल्व हो जाएंगे। क्यों इन्वॉल्व हो जाएंगे? क्योंकि तभी तो आपका ज़्यादा फोर्स जनरेट हो पाएगा, तभी तो आपका ज़्यादा टेंशन जनरेट हो पाएगा। अगर आपको फाइन मूवमेंट करना है, सपोज आपको आर्ट करनी है, सो वहाँ पर स्मॉल motor unit इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो वहाँ पर एनर्जी वेस्ट नहीं करनी है। लेकिन जब टास्क ही ऐसा है जिसके अंदर लार्ज कॉन्ट्रैक्शन की ज़रूरत है, तो वहाँ पर तो लार्ज motor unit इन्वॉल्व होंगे ही, वहाँ पर एनर्जी कंजर्वेशन लॉ काम नहीं कर सकता, क्योंकि टास्क ही आपका लार्ज एनर्जी का है। ओके फ्रेंड्स, सो गाइज ये हमारा कंप्लीट होता है motor units. I hope you like this video, so please comment and subscribe my channel. Thank you.